हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्टी फर्स्ट जनवरी से लेकर सिक्स फरवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं six of pentacles reverse and adventure. और देखिए एडवेंचर का कार्ड जहां एक तरफ एक्साइटमेंट की बात करता है, थ्रिल की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ कैलकुलेटेड रिस्क भी लेने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और जैसे कि इस कार्ड को आप देख पा रहे हैं, ये बच्चा अंधेरे में से लाइट की तरफ जा रहा है। तो पीछे कुछ भी इश्यूज, कुछ भी मसले आपकी लाइफ में थे जहाँ पे आप क्लियरली चीज़ों को नहीं देख पा रहे थे, तो उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी एक लाइट आपको दिखती हुई दिख रही है। और इस लाइट की तरफ जाने के लिए हो सकता है कि कुछ कैलकुलेटेड रिस्क आपको लेना पड़े और इसी रिस्क को आप लेने के लिए रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए इसी वजह से या अदरवाइज़ भी सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि एक गिव एंड टेक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में चल रहा है। और देखिए ये कार्ड रिवर्स है तो हो सकता है कि इसी गिव एंड टेक, इसी then लेन में एक बैलेंस नहीं है, या तो आप ज़रूरत से ज़्यादा दे रहे हैं या फिर आप ज़रूरत से ज़्यादा ले रहे हैं। और देखिए ये कोई भी चीज़ हो सकती है, इनफैक्ट सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए फाइनेंसेस, मनी हो सकता है, कुछ के लिए इमोशनल मेंटल सपोर्ट हो सकता है, या फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी चीज़ हो सकती है जो आप ज़रूरत से ज़्यादा दे रहे हैं या फिर ज़रूरत से ज़्यादा ले रहे हैं। और मैंने हमेशा कहा है Libras, life is all about balance. और जब भी भी किसी भी लाइफ के एरिया में एक डिसबैलेंस आता है तभी कहीं परेशानियां, इश्यूज, मसले भी हमारी लाइफ में आते हैं। और अगर ऐसा आप भी लिब्रास पाएँ तो इस चीज़ को चेक करके ज़रूर करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए strength reverse, एंड the fool के कार्ड्स हैं। तो देखिए स्ट्रेंथ के कार्ड को अगर हम लिटरली देखें तो ये करेज की बात करता है, बोल्ड एनर्जीज़ की बात करता है। क्योंकि इस वीक ये कार्ड आप लोगों के लिए रिवर्स है तो देखिए इसी का यानी कि स्ट्रेंथ का रिवर्स हम कर देंगे और स्ट्रेंथ का रिवर्स वीक होता है। तो देखिए हो सकता है कि ऐसे सर्कमस्टांसेस, ऐसी सिचुएशंस इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में हैं जहाँ पे आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन उतना बोल्डली, उतना करेजियसली आप नहीं डील कर पा रहे हैं। आप कहीं किसी लेवल पे वीक पड़ते हुए दिख रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि बहुत टाइम से किसी भी लाइफ के एरिया को लेकर एक फ्रस्ट्रेशन, एक इरिटेशन आप महसूस कर रहे थे और कहीं इसी को ही आप बहुत ही प्यार से मैनेज कर रहे थे या कर पा रहे थे। आप कंपैशनेटली चीज़ों को डील कर रहे थे, आप पेशेंस, सब्र रख रहे थे और इस वीक कहीं आपका पेशेंस, कहीं आपका सब्र भी ख़त्म होता हुआ दिख रहा है और बहुत एक इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर या फिर किसी स्पेसिफिक चीज़ को भी लेकर रह सकती है। और देखिए नीचे फूल का कार्ड कहता है कि जो भी सरफेस लेवल की एनर्जीज़ हैं, मन ही मन आप बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ के बारे में नहीं सोच रहे हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि अपने आप को कह रहे हैं कि भाई जो होगा देखी जाएगी, अब बस बहुत हो गया, अब और सब्र नहीं रख सकते हैं, अब और पेशेंस नहीं रख सकते हैं, अब बस गुस्से को ना आप कंटेन नहीं अंदर ही अंदर कर पा रहे हैं। तो देखिए नटशेल में इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी कि देखिए केयर फ्री एनर्जीज़ में रहना बहुत अच्छी बात होती है लिब्राज, लेकिन इन द प्रोसेस जब हम केयरलेस हो जाते हैं तब इश्यूज़ और मसले होते हैं। बहुत ज़्यादा फ्यूचर के बारे में नहीं सोचना, पास्ट को let go करना भी बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन इन द प्रोसेस अगर हम इमेच्योर हो रहे हैं तो भी हमें इस चीज़ को चेक करके ज़रूर करेक्ट करना चाहिए। तो ओवरऑल देखिए इन चीज़ों का आप ख्याल रखें और मेरे हिसाब से भी देखिए बहुत ज़्यादा हमें गुस्से को सप्रेस नहीं करना चाहिए। गुस्सा आ रहा है आप निकाल दें, लेकिन फिर बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ को आप पकड़ के ना बैठें। और देखिए आपके लिए फूल का कार्ड कह ही रहा है कि आप गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज़ में जा रहे हैं इस वीक। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए गेट्स ऑफ ट्रायम्फ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है success expands in your life. तो देखिए ये कार्ड इन जनरल की एनर्जीज एंड गाइडेंस की बात करता है। तो देखिए इन जनरल के लिए अगर हम देखें तो जो भी आपके प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, कहीं ओवरऑल के लिए सक्सेस रहती हुई दिख रही है, या फिर देखिए हो सकता है कि आप सक्सेस पे फोकस कर रहे हैं और आपके लिए गाइडेंस भी लिब्राज ये है कि जो भी आप करें आपके माइंड में या फिर आपका मोटो यही होना चाहिए कि कैसे आप सक्सेस अचीव कर सकते हैं।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो एंड ऑरेंज कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।